तो गुड बॉर्णिंग गाइज और यह मेरा बारवा दिन स्रिलांका में और मैं अब यह जा रहा था बेकपस्ट करने के लिए और मुझे एक ब्लॉगर मिले इंडियन से एक्षुली मुझे लगा था हो स्रिलांका नहीं लेकिन यह है इंडिया से और वही मुंबाई से और यह और ट्विस्ट है यह वह सोलो ट्रैवलिंग करती है और मैं दस दिन से यहां सोच रहा था टुक्टु लूँ टुक्टु लूँ और सब लोग यहां जिदने भी फॉर्णर्स को सबको देखा मैंने टुक्टु से ट्रैवलिंग करते हैं एक्षुली रेंट पर टुक्टु रेंट किया है और यह अभी घूमेंगी पूरी स्रिलंका टुक्टु से तो लाइक आपका यूटुब चैनल ने मैं प्रीती मैं यूटुब चैनल इस पैपी ट्रैवलिंगर्ल ऑग पर देख लिजिए यह तुक्टु का भी पूरी यह सिर्लंका में गूमने वाली यह तुक्टु से और बहुत यह अच्छा लगा मुझे कि सोलो ट्रैवल कर रहे हैं बहुत मैं सपोर्ट करता हूं सोलो ट्रैवल को सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और कुछ बच्चे हैं तो आपको थोड़ी दिन में वह भी धीरे-धीरे मिल जाएंगे और जब यह वीडियो आप देख रहे होंगे तो मैं रहूंगा नॉर्थिस्ट में और मैं आपको बताने वाला हूं कि मैं बैंगलोर में हूँ और बैंगलोर से नॉर्थिस्ट के लिए ही चेक कर रहा हूं और जब यह वीडियो देख रहे होंगे मैं नॉर्थिस्ट में र कितना सेफ है हीचायक करके लिए और मैं Bangalore से हीचायक कर रहा हूं 20 के लिए जैसा क्यिन में बताया और लिफ्ट मिलती हैं कितने स्कांट है और मेरा नौसट का प्लान मैं फॉट फाय डेज का है सो गाइस मिलते हैं आगे और तब तक मेरे वीडियो को सिर्लंका के वीडियो को इंज्वाइब और मिलते हैं अभी खाना खाके जैस निकला था तो हुआ यह की चिकन करी जो खा रहा था वह एक्षुली आपको पूरा इंडियन तो नहीं मिलेगा इंडिया जासा लेकिन थोड 50-50 है तो तुम्हें कैसे लगा जीट क्या फिट बग दोगे चिकन करी को बेकार कभी मत खाना तो इसका यह फिट बैक है मेरा क्या कि 50-50 अगर नहीं के जगह पर थोड़ा सा कुछ है मिल सब्सक्राइब तो अलो गाइड गंगा रमया तो अभी हम गंगा रमया रोड पे औ अभी हम जा आएं जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि लास्ट जो मेरा ट्रिप रहेगा इंडिया जाने से पहले तो मैं उसको कॉलंबो में एक्स्प्लों को एक्स्प्लोर करूंगा और मैं जश्ट अभी उसके पाउड टेंपल के पास में हूँ और देखते हैं कै कि मैं भी घुमते हूं। कीसा एकया तो आपको बताते हैं आगे मिलते हैं लिए निया करें mieć portion लायक करें म्रेशा को कमेंट करें और जो लोग नए और subscribe करें तो मिलते आगे तो हलो गाइज और आप देखिए इनर का थोड़ा सा विव कॉलम्बो का कर दो कैसल आपको विव कमेंड में बता जरूर और मैं भी कॉलम्बो पहली बार आया हूं पत्ब कॉलम्बो मैंने एक्स्प्लोर नहीं किया था स्रिलंका पहली बार आँ और कॉलम्बो को एक्स्प्लोर कर रहा हूं तो ऐसा है कि कबूतर मर गया है और किसने मार दिया है तो कवा कैसे मर चुका है साइट और उसका पॉस्मोर्टम होने वाला है तो हम नहीं करेंगे मजा क्ता चली आगे चलते और मुझे बहुत ही अच्छ लागे चलेंगे हम गंगार हमाया टेंपल हो तो बाहिए मेरे वीडियो कैसे लग रहे है कमेंट करो यार हां विल कम लेटर ओके हां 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 सो गाइस प्रीवेडी फोटो सूट में चल रहा है वह भी हम आपको देखाते हैं और देखिये हां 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 है तो गाइस बताइए आपको यह कैसा लगा जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले डाला था कमेंट करें और यह बंद अभी यह जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं जो थोड़ा सा ब्रीज बना है बहुत ही कुशूरत था मैं सोचा कि अभी जाओंगा औ इस पहते डियोदяти आपको भी दिखाने वाफिद और यह दिखो घंड़े बहुत सारी सुरण और हैं कि और से मिस साइड भी आप और यह राख खुब्सूरा सा बिल्डिंग इस बिल्डिंग का नाम बता हो जिसको जिसको पता है कमेंड में के कलते हैं अंदर और आपको दिखाते हैं गंगरे में टेंपल और जूते जो भी रखना पड़ता है जो मुझे टिकेट मिला है ओ है 400 उपीज का इंटरिफी है इसका और चलिए अंदर चलते हैं और आपको दिखाते हैं गंगरे में टेंपल आपको दिखाते हैं आपको बहुत ही कुप्सुदरे टेंपल है मैंने पहली बार देखा है और इतना अच्छा लगा है आपको बहुत ही अच्छा टेंपल है और यह देखें तो चलते हैं अंदर पको बहुत हैं पे он Éta है कि अच्त टाव आपिह दोल तो जो गाइज बताया कैसा लग रहा है बहुत इक उप्सूरे टेम्पल है और यह पानी के बीच में है अब्धाय के चला रहा है आज बहुत इक उप्सुरे टेम्पल यह रहा है कि अच्छ लग रहे हैं अच्छ लिया है अभी फोड़ा और अदर सब्सक्राइब मैं रिकमेंड करूंगा आई एक बार बहुत भी अच्छ है अब तर सोचे लाँ खोड़ा कुछ पोटर ले लूँ और मिलते हैं आगे कर दोड़ें कर दो दोड़ें thought